Happy birthday to you.
नमस्कार भैया, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आप शुभ जन्मदिन स्पेशल, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 13 नवंबर, Happy Birthday. बहुत सारी शुभकामनाएं, बधाइयां आप सबके लिए। आज का दिन आपके लिए महाकल्याणकारी हो, मंगलकारी हो। पूरा वर्ष आपका हंसते गुनगुनाते उत्तम स्वास्थ्य के साथ बीते, ऐसी हम परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं। उनको भी बधाई देते हैं जो 13 नवंबर को दाम्पत्य सूत्र में बंधे थे। जी हाँ, हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी, बहुत सारी शुभकामनाएं आपको भी। तो आपको हम बताते हैं पूरे साल का हाल एक झटके में, महज पांच मिनट में। तो पांच मिनट में पूरा साल कैसा बीतेगा जानने की क्रम में पहला शिक्षा के बारे में बताते हैं। दिनांक 13 नवंबर को पैदा हुए लोगों के लिए शिक्षा का स्तर सुधर जाएगा। शिक्षा क्षेत्र में बड़ी उपलब्धि अर्जित करेंगे। आई बहुत सारी बाधाओं से बाहर निकलेंगे। नवंबर दिसंबर पूरा बेहतरीन पढ़ाई होगी। जनवरी में थोड़ा स्वास्थ्य खराब होगा। फरवरी मार्च अच्छा जाएगा, एग्जाम बहुत बढ़िया होगा। अप्रैल मई में पुनः एक बार हेल्थ इशू क्रिएट हो सकता है, लेकिन जून जुलाई अद्भुत रहेगा। फिर मन लगाकर पढ़ेंगे, नई जगह एडमिशन होगा, रिजल्ट बहुत पॉजिटिव आएगा। अगस्त महीना कुछ मानसिक यातना लेके आएगा, अगस्त बहुत अच्छा नहीं है। अक्टूबर फिर से एक बार शुभत्व की प्राप्ति होगी। व्यापार की बात कर लेते हैं। 13 नवंबर को पैदा हुए लोगों का बिजनेस इस साल कैसा जाएगा? तो भैया अगर आप 13 नवंबर को पैदा हुए हैं और बिजनेस करते हैं तो ये साल आपके लिए अनुकूलता लेकर आया है। कोई बहुत बड़ी उपलब्धि आप अर्जित करेंगे और यह अनुकूलता आपके लिए बहुत सकारात्मक रहेगा। व्यापारिक घाटे की भरपाई होगी, बिजनेस में बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। फरवरी मार्च आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। विदेश से भी व्यापार आरंभ हो सकता है। जुलाई अगस्त तक आते आते कुछ बड़ा विस्तार दे सकते हैं, लोन सैंक्शन होगा, कहीं निवेश किया जा सकता है। अक्टूबर नवंबर आपके लिए 2020 का सकारात्मक होगा। दिनांक 13 नवंबर को पैदा हुए लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर में जनवरी में प्रमोशन है, मार्च में प्रमोशन है, जुलाई में प्रमोशन है, अक्टूबर में प्रमोशन है। जनवरी मार्च जुलाई अक्टूबर 4 महीने आपके प्रमोशन के रहेंगे। इसके अलावा बाकी महीनों में नौकरी पर आंच आ सकती है, कहीं नई जगह आप नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Government sector.
गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ मेजर प्रॉब्लम आ सकती है, बहुत अच्छी नहीं रहेगी गवर्नमेंट सेक्टर। हो सकता है कि सरकारी नौकरी के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़े। पहले से अगर नौकरी कर रहे हैं तो उसमें बाधाएं आएंगी, कुछ बड़ी रुकावटें अचानक से आपको छेड़ने लग जाएंगी। आपने सोचा भी नहीं होगा, कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है और हो सकता है अचानक से आपकी नौकरी पर ही आंच आ जाए। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए मई के बाद बिल्कुल स्थिति ठीक नहीं है। जून जुलाई तो आपके लिए बिल्कुल समझिए करो मरो की स्थिति रहेगी। अगस्त और अक्टूबर ये परिस्थितियां बहुत प्रतिकूल हैं। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, दाम्पत्य जीवन में कोई ऐसी समस्या नहीं आएगी, पति पत्नी के बीच रिश्ता मधुर रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुधार की गुंजाइश भी रहेगी। अक्टूबर नवंबर जो 2020 का है, एक बार पुनः एक होने का महीना रहेगा। इससे पहले कुछ स्थिति जो खराब थी वो बड़े बुजुर्गों के हस्तक्षेप से सुधर जाएगी। लव लाइफ में दिक्कत आ सकती है। सेपरेशन फरवरी में संभव है, सेपरेशन मई में संभव है, सेपरेशन अगस्त सितंबर में संभव है। अक्टूबर के पहले, अक्टूबर 2020 के पहले कोई नया आरंभ मुश्किल लग रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आंख, पेट, पीठ, बैक, हड्डी ज़्यादा परेशान करेगा। इन जगहों से आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। बहुत विचार करके, सोच समझ करके फिर फैसला लीजिए। दुर्घटनाएं अप्रैल सितंबर बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। उपाय क्या करना है? तीन प्रकार के फल कहीं ज़रूरतमंद को देना है और तीन पीपल के पौधे कहीं पर लगा दीजिएगा। ये दो प्रयोग आपके लिए है। आज जिनकी शादी की सालगिरह है, तीन ज़रूरतमंदों को कपड़े का दान करके फिर मिठाई का दान शुभ होगा। तो दिनांक नौ आठ नौ दस दिसंबर को इंदौर में रहेंगे हम और चौदह पंद्रह सोलह चंडीगढ़। ये भी अपॉइंटमेंट लगातार चल रहे हैं, इनसे भी आप चंडीगढ़ या इंदौर में मिलना चाहें तो बस शहर का नाम, अपना नाम लिख के मैसेज कर दिया करिए। हर जगह का अपॉइंटमेंट आप सबके लिए मिल जाएगा। बच्चों की काउंसलिंग के लिए, हस्बैंड वाइफ की काउंसलिंग के लिए भी आप मुलाकात कर सकते हैं। बच्चों की काउंसलिंग के लिए उनकी कुंडली की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कई बार होता है ना, बच्चे कहते हैं कि हम ज्योतिष में विश्वास नहीं करते, तो कोई बात नहीं, आप उनको ले आइए ऐसे ही बिना बताए, बिना ज्योतिषी बताए। बहुत आभार आप लोगों का प्यार बनाए रखने के लिए। और 21 तक तो अभी गाज़ियाबाद में ही है, तो 21 नवंबर तक आप गाज़ियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।